NCERT new book से Trigonometry चैप्टर से अब करेंगे सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल, example नंबर 12। और काफी स्टूडेंट्स को इस क्वेश्चन में डाउट रहता है। तो यहाँ पर देखो प्रूव करना है, लेफ्ट हैंड साइड को हमें राइट हैंड साइड के इक्वल प्रूव करना है। और क्वेश्चन में गिवन है कि हमें इस आइडेंटिटी का यूज करना है, लेकिन ध्यान दीजिए आपके एग्जाम में ये हिंट या ये आइडेंटिटी जैसे लिखा हो ना, ये आपके एग्जाम में नहीं आएगी, ये आपको अपने आप ही लगाना पड़ेगा। तो चलो जो लेफ्ट साइड में ना, इसको हम पहले यहाँ लिख लेते हैं, ठीक है। लेफ्ट हैंड साइड, अ, क्या है हमारा, sine theta minus cos theta plus one upon में sine theta plus cos theta minus one. अब यहाँ पे आपको एक ट्रिक ध्यान रखना है। क्या ट्रिक है देखो, वो ट्रिक ये है कि हमें आरएचएस में यानी राइट हैंड साइड में चाहिए क्या, हमें सेक और टेन के फॉर्म में चाहिए। अब ये जो दे रखा है इसको कैसे बनाया जा सकता है सेक और टेन के फॉर्म में। देखो वन अपॉन अगर कॉस करेंगे तो वन अपॉन कॉस होता है क्या, सेक, और साइन अपॉन कॉस करेंगे तो ये होता है टेन। तो सेक और टेन हमें चाहिए, तो हम ऊपर भी और नीचे भी दोनों तरफ हम कॉस से डिवाइड कर देंगे, ठीक है। तो मैं लिख देता हूं dividing, dividing numerator and denominator, dividing numerator and denominator, दोनों को डिनोमिनेटर, ठीक है। राइटिंग थोड़ी गड़बड़ हो गई है, प्लीज इसको मैनेज कर लेना। Dividing numerator and denominator by cos theta. तो देखो कॉस से ऊपर और नीचे जब डिवाइड कर देंगे तो क्या आएगा, sine theta minus cos theta plus one, इसको डिवाइड कर दिया हमने कॉस थीटा से, अपॉन ये जो था इसको भी लिख देते हैं sine theta plus cos theta minus one, और इसको भी हमने डिवाइड कर दिया कॉस थीटा से। अब देखिए कॉस जो है अपॉन में है, ये कॉस इसके नीचे भी आएगा, इसके नीचे भी आएगा और इसके नीचे भी आएगा। इसी के आगे मैं यहां सॉल्व करता हूं। देखो साइन अपॉन कॉस क्या होगा, साइन अपॉन कॉस होता है टेन थीटा, ठीक है, थीटा हम लगा देंगे, साइन अपॉन कॉस टेन और थीटा है तो tan theta, minus cos theta upon cos theta क्या आएगा, ये आ जाएगा one, plus one upon cos theta क्या आ जाएगा, सेक थीटा, ठीक है। ऐसे ही सेम अपॉन में यानी कि डिनोमिनेटर में इधर की तरफ कर देंगे, साइन अपॉन कॉस, ये कॉस इसके नीचे भी, इसके नीचे भी, इसके नीचे, तो साइन अपॉन कॉस क्या होता है, टेन होता है, और एंगल थीटा है तो टेन थीटा, ठीक है, प्लस प्लस लगा दिया, cos theta upon cos theta ये वन हो जाएगा, minus one upon cos theta ये हो जाएगा माइनस सेक थीटा, ठीक है। अब यहां पर आपको एक चीज ध्यान रखनी है, क्या मैं यहाँ पे नेक्स्ट स्टेप में बताता हूँ। माइनस वन को सेपरेट कर लेते हैं, सेक थीटा को इसके साथ लिख देते हैं, tan theta plus sec theta, और ये जो माइनस का वन है उसको मैं अलग लिख देता हूँ, ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। नीचे भी सेम, नीचे कोई चेंज नहीं करेंगे, बस ऐसा कर देंगे टेन थीटा, ये माइनस सेक थीटा इसके साथ लिख देंगे, माइनस सेक थीटा और प्लस वन, इसको भी चलो इधर सेपरेट कर देते हैं, ठीक है। अब देखो हम यहाँ पे ब्रैकेट लगा सकते हैं क्या? अगर यहाँ ब्रैकेट लगा दिया, यहाँ ब्रैकेट लगा दिया तो क्या ही फर्क पड़ेगा, कोई फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि ये तो माइनस के बाद ये टर्म वैसे ही सेपरेट है, ठीक है। अब यहाँ पर आपको एक बात ध्यान रखना है, क्योंकि हिंट में ये दे रखा था, आइडेंटिटी दे रखी थी, यहाँ गिवन है, एग्जाम में आपको नहीं गिवन होगी। यहाँ पर देखो एक आइडेंटिटी हमारी होती है क्या, ये sec square theta equal to one plus tan square theta होता है। अगर टेन स्क्वायर थीटा को इधर लाएंगे तो क्या आएगा, sec square theta minus tan square theta equal to one. तो कुछ हमें उसी फॉर्म में लाना है इसको। तो एक काम करते हैं, इसको बड़ा ब्रैकेट लगा देते हैं, यहाँ पे भी बड़ा ब्रैकेट लगा देते हैं, ऊपर नीचे हम tan theta minus sec theta से मल्टीप्लाई कर देते हैं, tan theta minus sec theta से यहाँ मल्टीप्लाई किया और नीचे भी tan theta minus sec theta से। देखिए क्यों किया, देखो हमें लाना है, अगर वन को यहीं रहने देना है तो टेन स्क्वायर इधर आ जाएगा, तो sec square minus tan square theta, ठीक है, sec square minus tan square theta, तो वही लाने के लिए, लेकिन हमें यहाँ दे रखा tan theta plus sec theta, चलो कोई बात नहीं, हम तो ये तो आगे पीछे कर लेंगे, साइन चेंज हो जाएगा, बस कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो tan theta plus sec theta, अब इन दोनों ब्रैकेट को मल्टीप्लाई करेंगे ना तो कुछ इस तरह का आ जाएगा, कुछ एग्जैक्टली नहीं आएगा पर कुछ, तो इसलिए हमने tan theta minus sec theta से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर दिया। अब देखो ये जो tan theta minus sec theta है ये पहले वाले ब्रैकेट से मल्टीप्लाई होगा, फिर माइनस ये tan theta minus minus sec theta इससे भी मल्टीप्लाई होगा, यानी दोनों से बारी बारी मल्टीप्लाई होगा। जब पहले ये इस ब्रैकेट से मल्टीप्लाई होगा तो देखो क्या आएगा, a plus b a minus b, ठीक है। जब ये ब्रैकेट दोनों आपस में मल्टीप्लाई होंगे तो क्या होगा, a plus b a minus b, तो क्या होगा a square minus b square, यानी कि tan square theta minus sec square theta, यही तो आएगा, ठीक है, ब्रैकेट बंद। अब इसको माइनस वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आ जाएगा माइनस, अब ये माइनस वन को दोनों से बारी बारी से मल्टीप्लाई कर दो, या आप पहले माइनस वन लिख दो फिर अगले अगली बार ब्रैकेट खोल दो, चलो मैं डायरेक्ट ही कर देते हैं। माइनस वन को जब इस पूरे से मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस वन को टेन थीटा से करेंगे, ये आ जाएगा माइनस का टेन थीटा, ये तो लाइन चल गई ऐसी, तो ठीक है, इसको इग्नोर करना है। माइनस वन को टेन थीटा से करेंगे तो माइनस टेन थीटा, और माइनस वन को माइनस सेक थीटा से करेंगे तो ये आ जाएगा प्लस का सेक थीटा। यहां तक कोई दिक्कत नहीं। चलिए अपॉन में देखो ये ब्रैकेट ये से जब मल्टीप्लाई करो तो ये ब्रैकेट और ये ब्रैकेट तो बिल्कुल सेम है, तो यहां पर tan theta minus sec theta का बन जाएगा होल स्क्वायर, ठीक है। ठीक है, समझ में आ रहा है ना। ये ब्रैकेट को हम दोनों से मल्टीप्लाई करेंगे, पहले इसको इससे करेंगे, फिर प्लस वन से मल्टीप्लाई करेंगे इसको, ठीक है। तो इससे जब इसको करेंगे तो होल स्क्वायर हो जाएगा। अब प्लस वन से करेंगे तो प्लस इसको ऐसे ही छाप देंगे, यानी कि tan theta minus sec theta. ये बात आपको समझ में आ गई। अब एक बात और समझना, ऊपर जरा यहाँ को चेंज हो सकता है क्या? देखो यहाँ से अगर हम आइडेंटिटी का यही ध्यान रखें, यहाँ tan square minus sec square theta है, तो अगर इसी को यूज करें तो सेक स्क्वायर को अगर हम इधर ले आते हैं तो वन इधर जाके माइनस का हो जाएगा ना। तो यहाँ पे मैं चलो इधर लिख देता हूँ, यहाँ पर यूजिंग, ठीक है, आप यहाँ जगह है नहीं, इधर जगह नहीं है इसलिए मैं इधर लिख रहा हूँ, बाकी आपको राइट साइड ही लिखना चाहिए, ठीक है। यूजिंग, देखो सेक स्क्वायर थीटा होता है one plus tan square theta, लेकिन हमें चाहिए क्या, हमें तो चाहिए tan square minus sec square theta, तो टेन स्क्वायर को हमने इधर ही रखा, सेक स्क्वायर थीटा को इधर पहुंचा देंगे तो माइनस का sec square theta equal to one को इधर पहुंचा देंगे तो क्या हो जाएगा, माइनस का वन, ठीक है। मैं ये सेपरेट कर देता हूँ, ठीक है। तो यहाँ से ये जो हमने लिखा ये हमें यहाँ पर यूज करना है, ठीक है। तो लिख देते हैं tan square minus sec square theta क्या हो जाएगा, माइनस का वन, और यहाँ पर माइनस टेन थीटा, चलो फिलहाल तो ऐसे ही लिख देते हैं, minus tan theta plus sec theta. नीचे क्या होगा देखो, अब देखो यहाँ थोड़ी सी गड़बड़ हो गई। गड़बड़ क्या हो गई कि ऊपर वाला तो हमें चेंज करना था, नीचे वाला नहीं करना था। क्यों? देखो जैसे ही हमने न्यूमरेटर को सॉल्व करा तो पता चला ये तो इसी स्टेप में आ रहा था, यहाँ से ये जो हमें मिल जाता तो कैंसिल आउट हो जाता है, यानी हम यहाँ पर ये डिनोमिनेटर जो हमने किया ना इसको नहीं सॉल्व करना था, इसको हम सिर्फ ऐसे ही छाप देते हैं, ठीक है, इसको ऐसे ही छाप देते हैं। ये जो दो ब्रैकेट थे मल्टीप्लाई में, इसको हम ऐसे ही लिख देते हैं, लिख देते हैं tan theta minus sec theta plus one एक ब्रैकेट में, और दूसरे ब्रैकेट में ये जो था यानी कि tan theta minus sec theta. Please आप इसको करेक्ट कर लेना, इसका मुझे ध्यान ही नहीं रहा बिल्कुल, ठीक है। ऊपर वाला हमारा सेम रहेगा, सिर्फ नीचे वाले जो हमें स्टेप मल्टीप्लाई करें दो ब्रैकेट, बस हमें मल्टीप्लाई नहीं करना था, सिर्फ इतना ही आपको चेंज करना है। चलो ऊपर वाला तो हमने ऐसे ही लिखा, अब अपॉन में इसको अब मैं यहाँ फिर से लिख देता हूँ, क्या ये tan theta minus sec theta plus one एक ब्रैकेट में, दूसरे ब्रैकेट में है tan theta minus sec theta. देखो कैसे चेंज, कैसे कैंसिल आउट हो जाएगा। देखो यहां से माइनस वन है और यहाँ minus tan theta plus sec theta, और इन तीनों से माइनस कॉमन ले लिए जाए बाहर, तो क्या आएगा, ये प्लस का हो जाएगा, ये प्लस का हो जाएगा, ये माइनस का हो जाएगा, वही तो नीचे ब्रैकेट में दे रखा है, ठीक है। तो इसको हम ऐसे लिख सकते हैं इक्वल टू माइनस, माइनस मैंने बाहर ले लिया तो इनके ब्रैकेट के अंदर के साइन चेंज हो जाएंगे, ये प्लस का वन हो जाएगा और जो माइनस टेन थीटा था ये हो जाएगा प्लस का टेन थीटा और प्लस का सेक थीटा था, ये हो जाएगा माइनस का सेक थीटा, और अपॉन में क्या है, ये पूरा ब्रैकेट, यानी कि tan theta minus sec theta plus one, दूसरे ब्रैकेट में लिखा हुआ है tan theta minus sec theta, तो लिख देते हैं tan theta minus sec theta. अब यहां देखें तो ये पूरा पूरा ब्रैकेट, ये पूरे पूरे ब्रैकेट के सेम है। कैसे, प्लस का टेन थीटा, यहाँ भी प्लस का टेन थीटा है, प्लस का वन है, यहाँ भी प्लस का वन है, माइनस सेक थीटा, यहाँ भी माइनस का सेक थीटा, तो ये पूरा ब्रैकेट कैंसिल आउट हो गया। क्या बचता है, one upon tan theta minus sec theta, यानी कि ये वाला ब्रैकेट बचा नीचे, ठीक है। आरएचएस में हमें यही तो चाहिए था देखो क्वेश्चन में, तो ये हमारा इक्वल टू आ गया आरएचएस। क्वेश्चन हमारा कंप्लीट हो गया। इस बात को ध्यान रखना, जो गलती मैंने करी आप मत करना, ठीक है। नीचे वाले ब्रैकेट को मल्टीप्लाई नहीं करना, इसको ऐसे ही लिख देना है, ऐसे ही छाप देना, सिर्फ ऊपर वाले ब्रैकेट को ही मल्टीप्लाई करना है, ठीक है। उम्मीद करता हूँ क्वेश्चन आपको समझ में आया होगा। अगर आपको इस चैप्टर के किसी भी एक्सरसाइज के किसी भी क्वेश्चन में डाउट है तो मैंने Playlist बना रखी है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक दे, दे दूंगा, आप वहां से देख लेना। ओके, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Okay, thank you.